नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने जा रहा है इंडिया की सबसे डरावनी मूवी के बारे में बताया जाता है कि ये जो मूवी है ये सापित मूवी है और ये इंडिया की सबसे बड़ी हिट मूवी मानी जाती है और इस मूवी का रिकॉर्ड आस तक कोई नहीं तोड़ पाया है आपकी नजर में कौन सी मूवी है हमें कमेंड में ज़रूर बताएं मेरी नजर में है वीराना अगर हम बात करें वीराना मूवी की ये मूवी रिलीज हुई थी 1988 में और इस मूवी को टेरेट किया था रामसे प्रिधर्स ने जी हाँ दोस्तों तुलसी रामसे ने और स्याम रामसे ने और देखा जाए इस मूवी का जो बज़ड था वो था 40 लाख रुपए और उस समय इस मूवी ने 2 करों 70 लाख रुपए कमाए थे यानि की देखा जाए अपने बज़ड से 5-6 गुना जादा इस मूवी ने कमाई करी थी और आज तक बॉली हुड की कोई भी ऐसी हौरर मूवी नहीं बनी है जिसने अपने बजट से 5-6 गुना ज़्यादा कमाई करी हो और देखा जाए दोस्तों इस मूवी को सापित मूवी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस मूवी की जो हिरोईन थी जैसमीन जो की इस मूवी के बाद वो अचानक गैब हो गई थी क्योंकि बताया जाता है कि वो बॉलिवुड की सब्चे खुबसूरत हिरोईन थी और देखा जाए इस मूवी के बाद उनको कई सारी फिल्मों के आपर थे लेकिन उनका कहीं अता पता नहीं चला फिलाल कुछ खबरे निकल करके सामने आई बहुत लोगों ने ये कहा कि वो मर गई बहुत लोगों ने ये कहा कि वो जिंदा है लेकिन इन सब बातों का कहीं कुछ पता नहीं चला लेकिन फिल बीफ में ये खबर सुनने को मिलती है अंडर वर्ड की नजर उनको उठाना चाहते थे जिसके चलते वो अंडर वर्ड से डर गई थी इसलिए उन्हों अपना सब कुछ छोड़ चाड़के विदेश चली गई और विदेश में सेटल हो गई लेकिन दोस्तों कुछ सालों बाद सन 2017 में इसी फिल्म के डिरेक्टर स्याम राम से ने एनौंसमेंट किया कि वे अब विराना टू दुबारा बनाएंगे और वो इस मूवी में जैसमीन को दुबारा लेकर किया आएंगे और उन्होंने जैसमीन के बारे में कई सारी बाते भी बताएं उन्होंने ये कहा कि जैसमीन कहीं नहीं गई है वो मुंबई में ही है लेकिन जब वो सूटिंग कर रही थी तो उसकी मा की तवियत खराब हो गई थी और जिसके चलते वो कापिटर भी गई थी लेकिन जब तक ये मूवी खतम हुई तक तक उनकी माँ खतम हो गई थी जिसके चलते वो सदमे में चली गई दोस्तों लेकिन मैं उसको दुबारा फिर से ले करके आऊंगा और उसके साथ विराना को मूवी पनाऊंगा लेकिन दोस्तों वहीं सन 2019 में देखा जाए स्याम रासे की मौत हो जात तक कोई अता पता नहीं है यहां तक के दोस्तों चैसमीन अपने नाम के आगे क्या लगाती थी वो भी किसी को अता पता नहीं उसका सरनेम क्या था तो इस मूवी को साफिक मूवी भी कहा जाता है और यह बॉलिवुड की सब्से बड़ी मूवी थी मानी जाती है हॉरर दोस्तों तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में हमें चरूर बताएंगे और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा हम आपके लिए ऐसी कुछ जानकारी लाते रहेंगे मिलते हम अगले वीडियो में तब के लिये, नमस्कार, भाइ, भाइ.